या गुड इवनिंग फ्रेंड्स, एक्चुअली बहुत दिनों बाद ये वीडियो आ रहा है मेरा, इसके पीछे कुछ रीज़न है। ये नॉर्मल वीडियोस जैसा नहीं है, इसमें मेरा आ, कुछ पर्सनल कंसर्न भी है, उसके साथ आ, मेरे जैसे ऐसे आ, कुछ हज़ारों यूज़र्स हैं जिसके साथ कुछ छोटा मोटा धोखा हुआ है, तो उसी विषय को सामने रखने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को देखिएगा, मेरा साथ दीजिएगा। एक्चुअली ये कंसर्न है नोट 20 अल्ट्रा और jio5g को लेकर। jio5g हाल ही में लॉन्च हुआ है इंडिया में, तो एक एक करके वो सारे सिटीज़ को कवर कर रहे हैं अपने एरियाज़ के अंदर। तो उसके अंदर मैं जहाँ पर रहता हूँ वो एरिया भी कवर होता है। तो बेसिकली आने के बाद मेरा इतना कॉन्फिडेंस था कि लगभग मैं जो फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ, मेरा जो सैमसंग का डिवाइस है नोट 20 ultra 5G, तो वो device more than one lakh price है उसका। तो एक कॉन्फिडेंट था कहा उसमें भी चलेगा, इसमें सोचने वाली क्या बात है, फाइव जी फ़ोन लिया है, फाइव जी यूज़ करेंगे। लेकिन जब लॉन्च हो गया, मेरे एरिया में कवरेज स्टार्ट हो गया, तो मैंने नोटिस किया कि मेरा जो डिवाइस है वो फाइव jio5g के लिए कॉम्पेटेबल नहीं है। सडनली मैंने सोचा कि ये कोई ग्लिच होगा सॉफ्टवेयर्स का, इतना ध्यान नहीं दिया। एक दो दिन बाद कम्युनिटी में जाके चेक किया तो ये concern all over the India से उठ के आ रहा था। तो maybe there some SA update की बात चल रहा था, S A N S A S A in the sense जो होता है स्टैंड अलोन नेटवर्क जो jio5g यूज़ करता है, और दूसरा है जो नॉन स्टैंड अलोन जो एयरटेल वोडाफोन ये सब यूज़ करता है। ओके, uh, तो सैमसंग को हमने कॉल करना स्टार्ट किया तो सैमसंग की तरफ से बताया गया था कि jio5g जो है वो हमारे नोट 20 अल्ट्रा में नहीं चलेगा, आ, आप एयरटेल में स्विच कर जाइए। तो वो लोग डायरेक्टली एयरटेल या दूसरे कंपनी को प्रमोट कर रहे थे। हमने यही बोला उनको कि एटलीस्ट आप लोग प्रमोट मत कीजिए, सॉल्यूशन दीजिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले स्टेज में तो डिनाई हो रहा था फॉर श्योर, मतलब तो कोई डाउट नहीं है कि वो लोग कोशिश कर रहे थे डायरेक्टली ये बोल दे कि नहीं होगा। लेकिन हमने उसके बाद कंज्यूमर फोरम में केस फाइल करना स्टार्ट किया। एक एक करते हम जुड़ते गए, जितनी भी नोट 20 अल्ट्रा यूज़र्स हैं, मैं उन सभी का वीडियोस एक साथ करके आपको दूंगा। बहुत सारे पर्सनस हैं जो इसमें इफेक्टेड हैं, क्योंकि देखिए ये तो बहुत गलत बात है ना कि एक प्रीमियम फ़ोन हम खरीद रहे हैं, उसमें एक सर्टेन चार्जेस, एक लार्ज अमाउंट हमने पे किया, तो फाइव जी मिलना चाहिए। क्योंकि फ़ोन को जब ये जो डिवाइस है ना, ये नोट 20 अल्ट्रा है, जब हम इसको ओपन करते हैं तो उसमें ओपनिंग मैसेज में लिख के आता है Samsung Note 20 ultra 5G। तो इससे ज़्यादा हम क्या ही सोच सकते हैं कि मैंने एक फाइव जी फ़ोन लिया है, उसमें फाइव जी सपोर्ट मुझे मिलना चाहिए, जो कि मुझे नहीं दिया जा रहा था। तो इस बेसिस पे कंटिन्यू कन्वर्सेशन चलता रहा सैमसंग से। सैमसंग की तरफ से हमें बताया गया, अभी जो लेटेस्ट अपडेट है आ, कि कुछ दिन वेट कीजिए, मीटिंग चल रहा है, बहुत वगैरह वगैरह चल रहा है, लेकिन अल्टीमेट रिजल्ट उनकी तरफ से अभी तक कुछ भी नहीं दिखा, क्योंकि 15 टू 20 डेज अर्लियर ये कन्वर्सेशन स्टार्ट हुआ था। तो वो जिस स्टेज पे था, जो रिस्पॉन्स हमें मिल रहा था, अभी आज के डेट में 13 फरवरी है, तो सेम रिस्पॉन्स पे ही वो लोग अभी भी है। कोई क्या प्रोग्रेस हुआ उस विषय में कोई बातचीत नहीं कर रहा है किसी से।
फ़िलहाल अभी भी मुझे उम्मीद है सैमसंग से। मैं, मेरे पास बहुत सारे प्रूफ्स है जिसमें सैमसंग थोड़ा सा तो गलत कर रहा है हमारे साथ, और सैमसंग का ये ये जो बर्ताव है वो सही नहीं है। इसका क्या प्रूफ है मैं आपको दिखाऊंगा, वीडियोस आएंगे एक दो इस सीरीज़ के साथ। मैं जब एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया मैंने इस प्रॉब्लम को, तो मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से जितने भी स्प्रेड हो सके जो ये Samsung Note 20 Ultra users है, सब मुझे रिस्पॉन्स कीजिए। मैं सबके साथ, हमारे एक ग्रुप्स है जो ग्रुप्स में हम सब लोग एडेड है, तो हमें अपडेट एक दूसरे से शेयर करते हैं, जो भी कन्वर्सेशंस होते हैं एक दूसरे के वो शेयर करते हैं, उससे थोड़ा बहुत हम अप टू डेट रहते हैं। लेकिन फिर भी ये अभी तक हम नेगेटिव है, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं मिला। फ़िलहाल टेक्निकल बातें मैं यहाँ पर नहीं करूँगा, सबको ऑलरेडी पता चल गया होगा जो लोग अफेक्टेड है कि इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्योंकि ये एक्सिनोस प्रोसेसर के साथ आया था जिसमें जो चिपसेट यूज होता है वो 5123 है, जिसके मुताबिक सैमसंग वेबसाइट के मुताबिक, I am not sure, ठीक है, क्योंकि टेक्निकल नॉलेज में जाना ही नहीं है हमें, फिर भी बता देता हूँ कि वो चिपसेट जो है वो, वो जो मोडेम है उसमें जो मोडेम यूज़ होता है स्नैपड्रैगन एक्सिनोस 990 में, उसमें S A N S A बहुत सपोर्टेड है। लेकिन फिर भी ये हमारा कंसर्न नहीं है। हम इस वीडियो के माध्यम से या सब सभी के माध्यम सभी को साथ लेकर ये कहना चाहते हैं कि अगर सैमसंग के तौर से कोई हायर मैनेजमेंट या कोई हायर पर्सन अथॉरिटीज़ हो जो वीडियो देख रहे हो, प्लीज़ इस चीज़ इसका कंसर्न देखिए सर, ये बहुत बड़ा कंसर्न है। और कोई भी अगर बड़ा यूट्यूबर है हमारे इस वीडियोस के माध्यम में जो देख रहा है, अगर ऐसा कोई भी वीडियो देख रहा है तो प्लीज़ एक बार इस विषय पे आवाज़ उठाइए, ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि सैमसंग जैसा इतना बड़ा कंपनी हमारे कंट्री में आके बिजनेस कर रहा है, हम उसको इतना ट्रस्ट दे रहे हैं कि इतना इतना महंगा इन्वेस्टमेंट कर रहा है अच्छे फ़ोन के लिए। मैं गलत नहीं कहूँगा, नोट 20 अल्ट्रा एक बीस्ट फ़ोन है, ठीक है, सारे प्रॉस्पेक्ट में। लेकिन बस ये एक जगह है जो बहुत मेजर पॉइंट है, क्योंकि सभी का एक एक्सपेक्टेशन था, कोई नया टेक्नोलॉजी अगर आता है ना तो जो ऐसे जो डिवाइस रखते हैं थोड़ा महंगा डिवाइस, वो लोग का एक्सपेक्टेशन पहले उस लेवल पे जाता है कि मैं ये यूज़ करूँगा। तो मेरे आंखों के सामने टेन फिफ्टीन थाउजेंड डिवाइसेस में फाइव जी चल रहा है, jio5G फ्लॉलेसली चल रहा है। मेरे इतने महंगा मोबाइल में, महंगा शब्द का दूसरा मत मत निकालिएगा, महंगा इन द सेंस प्रीमियम या फ्लैगशिप पकड़ लीजिएगा, तो इस फ़ोन में ऐसा कुछ भी सपोर्ट नहीं है। तो ये वीडियो मैं अनस्क्रिप्टेड बना रहा हूँ, हैंड में हेल्ड है, इसके लिए मुझे कोई तैयारी नहीं था कि ना ही मुझे किसी से ये मतलब आर्गूमेंट पे नहीं लेके जाना है। बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सैमसंग के हायर अथॉरिटीज़ तक ये बात पहुँचे और कोई इस विषय पे कोई रेजोल्यूशन हमें मिले।
आज के लिए इतना ही, मैं आगे इस विषय में कंटिन्यू करूंगा। अगर मुझे जो भी फीडबैक मिलेगा, नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, मैं as it is unbiasedly share करूंगा, क्योंकि मुझे सैमसंग पे अभी भी भरोसा है। सैमसंग का प्रोडक्ट ओरिएंटेड एक कल्चर बन गया है मेरे फैमिली में एटलीस्ट, क्योंकि सारे के सारे सैमसंग फ़ोन्स, मेरे बाकी सारे डिवाइसेस, गैजेट्स जो भी बोलिएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स अप्लायंसेस, सब ज़्यादातर सैमसंग ही हम यूज़ करते हैं, क्योंकि क्वालिटी मेंटेन करता है सैमसंग, हमें तो वही ट्रस्ट है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, सब अच्छे से रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा और।